अगर आपको भी मेरी तरह मेसेज अंट करते वक्त प्रॉब्लम आगे कि लिख रहाए डो जब यह मैं सेज यहाँ पर एसा कुछ लिख आ रहा है तो मैंने इस problem को कैसे solve करा वो मैं आपके बताऊंगा वीडियो का लाइक चुरूर करें और हमारे चैनल इसी रोटी इंटी को सब्सक्राइब करें तो इसके रीजन यह हो सकता है कि आपकी नेटवर्क वो स्टेबल नहीं है या फिर आपके जो सीमस में नेटवर्क पैक नहीं कभी-कभी वो आपकी नंपर पर मैसेज फीचर बंद कर देते हैं तो उनसे एक पर कॉंटक्ट जूरूट करें अगर आप उनसे कॉंटक्ट नहीं करना चाहते तो एक और मैथड़ भी है वो मैं आपको बताऊंगा जिससे आपके problem solve हो जाएगी क्योंकि मुझे भी problem बहुत को ओपन कर लेना है तो setting open करने के बाद हमें निची स्क्रॉल डाउन करना है setting में तो setting में जैसर में च्रॉल डाउन करूंगा यहां पे iks option देखेगा var Cancerurg का तो इस पे click करना है आपको इस पे click करने के बाद है यहां पर चार पांच आपको फीचर देखेंगे तो यहां से आपको simply select कर लेना है manage apps पे तो जैसे manage apps पे मैं click करूँगा तो manage apps पे click करने के बाद हमें क्या करना है हमें यहां पर search कर लेना है काइन master को यहां फिर यह ओवी app है हमारा जिसमें problem आ रही है उसको अपने- यहां तो फिलाल मैं these API open कर लेता हूं jis app में problem आ रही है open करने के बाद उसकी storage पे जाने तो storage पे जाने के बाद storage का clear catch कर देना अपने app का तो मैं अपनी storage का clear cache कर देता हूँ clear data मत किजेगा क्यूंकि clear data करने से आपका सारी app का जो memory होगी उड़ जाएगी इसके बाद क्या करना है इसके बाद क्या करना हमें जाना है app permission पे तो app permission पे आने के बाद हमें यहाँ पे सारी permission सारी permission enabled कर देनी ऐ है- और धियान रखना है कि kann और सारी permission enabled करने के बाद हमें जाना है пर पर फिर टो अजड़ वहमें बैब और सारी permission इने बैन ना हमें नीचे scroll डाउन करना है और एक ओप्शन देगए निचे आपको जैसे scroll down करोगे तो यह option होगा रिष्टिक data usage का तो हमें क्या करना है इस पर हमें click करना है और इसमें wifi और mobile data आपको दिखेगा तो wifi और mobile data इन दोनों को आपको क्या करना है enable करना है अगर by chance off होगा तो इनको on कर लेना है और ध्यान रखना है इनको अभी off नहीं करना है तो यह सब करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है और यहाँ पर एक option होगा clear default का इस पर click करना है इस पर click करने के बाद एक पर अपने आप को force stop कर दिजेगा force stop करने के बाद एक पर अपने डिवाइस को restart कीजेगा restart करने के बाद 5 मिनिट बेट कीजेगा और 5 मिनिट बाद आपकी जो भी problem है वो solve हो जाएगी I hope आपके लिए यह video informative